Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 4 मार्च 2022। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले जानकारी है Tejas hard work beats destiny के बारे में। ये यूपीएससी प्रीलिम्स 2022 का एक क्रैश कोर्स है जहां पे आप 250 से अधिक घंटों में आपकी पूरी प्रीलिम्स की प्रिपरेशन कर सकते हैं। सीसैट के लेक्चर्स इंक्लूडेड है। कोर्स अवेल करने के लिए जाना होगा video dot only I S dot in पे। जानकारी के लिए कॉल करना होगा seven double zero seven nine three one nine one two पे, या फिर मेल भी कर सकते हैं info at the rate only I S dot com पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो पहला आर्टिकल है वो कच्चातीवू आइलैंड के बारे में है। हाल ही में तमिलनाडु से बिलोंग करने वाले 8 मछुआरे अरेस्ट कर लिए गए हैं श्रीलंकन नेवी के द्वारा कच्चातीवू आइलैंड के पास में। उनके ऊपर आरोप है कि उन्होंने इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री लाइन को क्रॉस किया है मछली पकड़ने की चाह में। कच्चातीवू एक अनइनहेबिटेड आइलेट है, आइलैंड का एक छोटा सा हिस्सा है जहां पे कोई रहता नहीं है। ये पाक स्ट्रेट के पास में है। 14वीं शताब्दी के आसपास ये एक वॉल्केनिक इरप्शन की वजह से बना था। बहुत बड़ा एरिया नहीं है, 285 एकड़ का ये पूरा एरिया है। राजा ऑफ रामनाथापुरम इसे पहले ओन किया करते थे, बाद में मद्रास प्रेसिडेंसी का हिस्सा बन गया। अंग्रेजों का जब भारत में शासन था तो इसे जो मद्रास में गवर्नमेंट हुआ करती थी और जो श्रीलंका, जब उसे सिलोन के नाम से पुकारा जाता था, वहां की सरकार मिलकर इसे मैनेज किया करते थे। ब्रिटिश रूल के दौरान कुल मिला के इसे एडमिनिस्टर किया जाता था India और श्रीलंका के द्वारा मिलकर। ये जो आइलैंड है ये स्ट्रेटेजिकली काफी इंपॉर्टेंट रहा अपनी लोकेशन को लेकर। 1921 में श्रीलंका और India ने इस पीस ऑफ लैंड को क्लेम करना शुरू कर दिया फिशिंग राइट को लेकर। उसके बाद जो डिस्प्यूट रहा वो बढ़ता चला गया। फाइनली 1974 में जो हमारी प्राइम मिनिस्टर थे उस समय India की, इंदिरा गांधी जी, उन्होंने कच्चातीवू आइलैंड श्रीलंका को दे दिया। इसके जरिए India और श्रीलंका मैरीटाइम एग्रीमेंट जो हुआ था उसमें पूरे मामले को सुलझाया गया। उसके बाद 1976 में एक और ट्रीटी हुई जिसके माध्यम से भारत और श्रीलंका दोनों ने यह स्पेसिफाई कर दिया कि एक दूसरे के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में एक दूसरे देशों के जो फिशरमैन हैं वो नहीं आएंगे। और उसके बाद से जब भी कोई फिशरमैन उधर जाता है फिशिंग के लिए तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है श्रीलंकन नेवी के द्वारा। और यहाँ पर यह हमेशा से एक बड़ा मुद्दा रहता है India और श्रीलंका के बीच में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल क्लस्टर बॉम्ब और वैक्यूम बॉम्ब के बारे में है। एमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट वॉच और यूक्रेन के एम्बेसडर ने, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के लिए हैं, उन्होंने रशिया के ऊपर आरोप लगाया है कि जो रशिया है वो क्लस्टर बॉम्ब्स और वैक्यूम बॉम्ब्स का इस्तेमाल कर रहा है इस ऑनगोइंग वॉर में, जो कि नहीं किया जाना चाहिए।
देखिए, हुआ यह है कि यूक्रेन की जो आर्मी है वो डिसएडवांटेज की कंडीशन में है। रशियन सोल्जर्स कीव की ओर एडवांस कर रहे हैं, वहाँ के लोगों ने हथियार उठा लिए हैं। यूजुअली क्या होता है कि जब भी कोई एक देश दूसरे पे अटैक करता है तो वो सिविलियन पॉपुलेशन को अवॉइड करते हैं, क्योंकि जब आप सिविलियंस को मारना शुरू कर देते हैं तो एक मोरल प्रेशर बनने लगता है कि आप गलत कर रहे हैं। हर देश इस चीज से बचता है, लेकिन चूँकि वहाँ के सिविलियन पॉपुलेशन ने अब हथियार उठा लिए हैं तो रशिया भी इस बात को लेकर बहुत एग्रेसिव हो गया है और वो अब कई सारी जगहों पर सिविलियन पॉपुलेशन को भी टारगेट कर रहे हैं, मतलब कि उन्हें अवॉइड नहीं कर रहे हैं। क्लस्टर म्यूनिशन इसी का एक उदाहरण है। जब भी वेपन्स फायर किए जाते हैं तो उनका एक टारगेट होता है, वो टारगेट स्ट्रेटेजिक हो सकता है और उसे हिट किया जाता है। लेकिन क्लस्टर म्यूनिशन ऐसा नहीं करता। ये नॉन प्रेसिशन वेपन्स होते हैं जो या तो किसी को इंजर या जान से मारने के लिए होते हैं। यहां पर इनडिस्क्रिमिनेट वे में अटैक किया जाता है, किसी टारगेट को हिट नहीं किया जाता, बल्कि एक बहुत बड़े एरिया को डिस्ट्रॉय करने के लिए मल्टीपल नंबर में जो बॉम्ब्स हैं उन्हें गिरा दिया जाता है। यूजुअली ऐसा कई सारी व्हीकल्स, रनवे, रेलवे या ट्रांसमिशन लाइन के इंफ्रा को बर्बाद करने के लिए किया जाता है, लेकिन चूँकि ये इनडिस्क्रिमिनेट होता है तो इसमें सिविलियन पॉपुलेशन की भी जान जाती है। इसे किसी एयरक्राफ्ट से या फिर फ्लाइट से गिराया जा सकता है, स्कैटर किया जाता है बेसिकली, बिकॉज इसमें कई सारे बॉम्ब्स होते हैं जिन्हें क्लस्टर में गिराया जाता है एक साथ। ये कई बार तो एक्सप्लोड होते हैं, तो एक्सप्लोड होंगे तो जो भी आसपास के लोग हैं उन्हें जान से मार देंगे। कई बार क्या होता है कि एक्सप्लोड नहीं होते और लाइव पड़े रहते हैं, जिंदा वहाँ पे पड़े रहते हैं। वॉर खत्म होने के बाद भी ये कभी-कभी एक्सप्लोड होते रहते हैं, तो उसके बाद भी इनसे खतरा बना रहता है। तो ये तो मामला हुआ क्लस्टर बॉम्बिंग का, जिसमें सिविलियंस भी हिट होते हैं। दूसरा है मामला वैक्यूम बॉम्ब का। वैक्यूम बॉम्ब को aerosol bomb, fuel air explosives या थर्मोबैरिक वेपन्स के नाम से भी जाना जाता है। इनकी खास बात यह होती है कि ये ऑक्सीजन को एटमॉस्फेयर से ले लेते हैं और उसके बाद उसी का इस्तेमाल करके एक हाई टेम्परेचर ब्लास्ट करते हैं। और जब ये ब्लास्ट करते हैं तो कन्वेंशनल बॉम्ब की तुलना में इनके ब्लास्ट का साइज बहुत ज्यादा बड़ा होता है और जिस एरिया को ये हिट करते हैं लगभग 300 मीटर के एरिया में बहुत ज्यादा हीट जनरेट कर देते हैं। वो हीट इतनी ज्यादा होती है कि ह्यूमन बॉडी इवेपोरेट हो जाए। इसे रॉकेट से लॉन्च किया जा सकता है या एयरक्राफ्ट से भी ड्रॉप किया जा सकता है। इसके दो स्टेजेस होते हैं। पहले स्टेज में जब एक्सप्लोजन होता है तो बेसिकली बॉम्ब का जो फ्यूल कंटेनर होता है वो फट जाता है और एक फ्यूल का क्लाउड तैयार हो जाता है जिसमें कुछ मेटल पार्टिकल्स भी होते हैं, एक बड़े एरिया में वो फैल जाते हैं। फिर जब दूसरा एक्सप्लोजन होता है तो वो इन मेटल पार्टिकल्स और फ्यूल के क्लाउड को इग्नाइट कर देता है, जला देता है, जिसके बाद एक आग का बहुत बड़ा जाइंट बॉल तैयार होता है।
और वो एक बहुत बड़ा विस्फोट का रूप ले लेता है। इससे इंटेंस ब्लास्ट वेव्स भी निकलती हैं और वो इतनी इंटेंस होती हैं कि ह्यूमन बॉडी को इवेपोरेट कर सकती हैं। इसके इस्तेमाल को लेकर अभी तक वैसे कुछ खास रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, लेकिन निश्चित तौर पे ये ह्यूमन राइट्स के खिलाफ तो होता ही है या वॉर में जो एथिक्स ऑप्ट की जानी चाहिए उसके खिलाफ होता है, जैसे सिविलियन पॉपुलेशन को अवॉइड करना और इनडिस्क्रिमिनेट अटैक्स ना करना। लेकिन हम देख रहे हैं कि रशिया और यूक्रेन के इस वॉरफेयर में इन सब चीजों का ध्यान तो कतई नहीं रखा जा रहा है। रूस निश्चित तौर पर इस वॉर को हर हालत में जल्द से जल्द खत्म करना चाहता है और यूक्रेन लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ लड़ता जा रहा है, कन्फ्रंट कर रहा है। क्या क्लस्टर और थर्मोबैरिक वेपन्स इलीगल है? Cluster munitions, convention on cluster munition ये जो है इसके तहत इस रेगुलेट किए जाते हैं। ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जिसे 2008 में अडॉप्ट किया गया था। इसमें प्रोहिबिट किया गया है यूज, ट्रांसफर, प्रोडक्शन या स्टॉक पाइलिंग क्लस्टर बॉम्ब की। कुल मिला के क्लस्टर बॉम्ब्स का इस्तेमाल वॉर्स में नहीं किया जा सकता। वर्तमान में 110 स्टेट्स इसका हिस्सा हैं, 13 इस कन्वेंशन की पार्टीज हैं, हालाँकि उन्होंने अभी इसे रेटिफाई नहीं किया है। ध्यान दीजिएगा, ना तो रशिया और ना ही यूक्रेन इस कन्वेंशन ऑन क्लस्टर म्यूनिशन की पार्टीज हैं, उन्होंने इसको साइन नहीं किया है। थर्मोबारिक वेपन्स की बात करें तो इसकी प्रोहिबिशन के संबंध में कोई इंटरनेशनल लॉ नहीं है, लेकिन इसका इस्तेमाल सिविलियन पॉपुलेशन के खिलाफ अगर किया जाता है, जहाँ पर स्कूल्स, हॉस्पिटल्स ये सब भी टारगेट हो जाते हैं, तो जो हेग कन्वेंशन है 1899 का और 1907 का, वो जरूर इसका उल्लंघन कर देगा। ये सारी बातें क्लस्टर बॉम्ब और वैक्यूम बॉम्ब्स के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट के बारे में है। नाम से आपको स्पष्ट हो गया होगा, स्त्री की मनोरक्षा मतलब उनकी मेंटल हेल्थ को ध्यान में रखते हुए यह प्रोजेक्ट तैयार किया गया है। इंटरनेशनल वुमेन्स डे वीक, इसके दौरान स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया union minister for women and child development के द्वारा। इसे लॉन्च किया गया है national institute of mental health and neurosciences के द्वारा। सपोर्ट रहा है यहां पर ministry of women and child development का। प्रोजेक्ट के माध्यम से मेंटल हेल्थ ट्रेनिंग दी जाएगी 6000 से ज्यादा ओएससी फंक्शनरीज को। ओएससी का यहां पे मतलब है वन स्टॉप सेंटर्स। तो देखिए, जो वन स्टॉप सेंटर्स हैं वहां पर जो प्रोफेशनल्स हैं उन्हें इस तरीके से ट्रेन किया जाएगा कि वो वुमेन की मेंटल हेल्थ को इंप्रूव कर सकें और उनकी साइकोलॉजिकल वेलबींग को बढ़ावा दे सकें। इसमें बेसिकली सेल्फ केयर टेक्निक्स को सिखाया जाएगा। दो फॉर्मेट होंगे इसके। पहले फॉर्मेट में तो बेसिक ट्रेनिंग दी जाएगी वन स्टॉप सेंटर्स पे जो भी लोग काम करने वाले हैं उन्हें, जिसमें security guards, cook, helpers, case workers, counsellors, centre administrators, paramedical staff सभी शामिल होंगे। सेकेंड फॉर्मेट में एडवांस कोर्सेज दिए जाएंगे जो मल्टी जनरेशनल इंप्लीकेशंस जो हो सकते हैं ट्रॉमा के या मेंटल हेल्थ सही ना हो उसके, अगर बहुत सीवियर वायलेंस फेस किया है किसी महिला ने तो उसके लिए ट्रेन किया जाएगा। इसके लिए Ministry of Women and Child Development ने एडवांस सर्टिफिकेट कोर्स भी लॉन्च किया है ओ एस सी काउंसलर्स के लिए। तो आपने समझा स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट के बारे में। हमारा next article e bill system के बारे में है। अभी हाल ही में निर्मला सीतारमन जी ने इलेक्ट्रॉनिक बिल प्रोसेसिंग सिस्टम को डिजिटल इंडिया इकोसिस्टम और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के तहत लॉन्च किया है। सरकार को कई सारी सर्विसेज दी जाती हैं कई सारे स्टेक होल्डर्स के द्वारा, जिसमें शामिल होते हैं कई प्रकार के कॉन्ट्रैक्टर्स, वेंडर्स या फिर सप्लायर्स। वो जब सरकार को सर्विसेज दे लेते हैं तो जो भी खर्च उनका आया होता है या जिस भी जो भी सप्लाई की कॉस्ट होती है वो उसे क्लेम करते हैं, अपने बिल सबमिट करते हैं और अपने पैसे की डिमांड करते हैं, जिसे सरकार पे कर देती है। अब ये प्रोसेस कई बार बहुत लेंदी हो जाता है। ये पूरा प्रोसेस डिजिटल हो जाए इसी उद्देश्य से ई बिल सिस्टम लाया गया। इसे डेवलप किया गया है पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम के जो एक डिवीजन है in the office of the controller general of accounts में, ठीक है, जो कि department of expenditure ministry of finance के तहत आता है। उद्देश्य ये है कि ये जो सर्विसेज के बदले में या फिर जो कुछ भी सामान डिलीवर किया गया है, कोई भी प्रोजेक्ट हैंडल किया गया है, उसके बदले में जो भी उन्हें अपना क्लियर करवाना है पेमेंट, ये पूरा सिस्टम एकदम ऑनलाइन हो जाए, ट्रांसपेरेंट हो जाए और पेपरलेस हो जाए। इसमें कन्वीनियंस होगी वेंडर्स को और सप्लायर्स को, वो अपने बिल्स और क्लेम्स किसी भी जगह से आसानी से अवेल कर पाएंगे। फिजिकल इंटरफेरेंस बिल्कुल कम हो जाएगा। इससे डिस्कशन कम हो जाएगा कि किसी का पहले आपने क्लेम ले लिया लेकिन पेमेंट आप उसकी बाद में कर रहे हो, बाद में जिसने क्लेम किया उसको पहले पेमेंट कर दे रहे हो, ये मामला खत्म हो जाएगा क्योंकि प्रोसेस ऑनलाइन मतलब बिल्कुल ऑनलाइन होगा। तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट वाला मामला चलेगा, फीफो का मामला, जिसमें जिसने पहले सबमिट किया उसका पहले क्लियर होगा। इस ई बिल सिस्टम के माध्यम से सप्लायर्स अपने बिल को ऑनलाइन सबमिट कर पाएंगे एक डिजिटल सिग्नेचर के माध्यम से। जिसके पास डिजिटल सिग्नेचर नहीं है वो ई साइन भी कर सकते हैं आधार का इस्तेमाल करके। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया के पहले डुगोंग रिजर्व के बारे में है जो कि पाक बे में बनाया जा रहा है। तमिलनाडु की सरकार ने डिसाइड किया है कि इंडिया के पहले कंजर्वेशन रिजर्व को डुगोंग के लिए गल्फ ऑफ मन्नार पाक बे में तैयार करेंगे। ये है हमारा इंडिया, ये है श्रीलंका, यहां पर है पाक बे और ये है गल्फ ऑफ मन्नार का पूरा एरिया। यहां पर देखिए 500 किलोमीटर पाक बे का जो पूरा एरिया है जो कि साउथ ईस्ट कोस्ट पे मिलेगा तमिलनाडु के, उसे इस डुगोंग रिजर्व के तौर पर रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। ये एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, इनकी संख्या बहुत कम बची है। अंडमान और निकोबार आइलैंड के आसपास तो डुगोंग की संख्या आपको 100 से भी कम मिलेगी। कंजर्वेशन की नीड है गल्फ ऑफ मन्नार और गल्फ ऑफ कच्छ में, यहां पर भी इनकी छिटपुट संख्या ही पाई जाती है। डुगोंग की बात करें तो इन्हें सी काउ के नाम से पुकारा जाता है।
ऑर्डर सिरेनिया के जो चार सर्वाइविंग स्पीसीज हैं उनमें से एक है सी काउ या फिर डुगोंग डुगोंग, और ये एकमात्र हर्बीवोर मैमल है जो सिर्फ समंदर में रहता है India के रीजन में। जो डुगोंग्स हैं ये मरीन इकोसिस्टम के लिए बहुत जरूरी हैं क्योंकि उसके फूड चेन सिस्टम में इनका एक की रोल होता है। ये 30 देशों में पाए जाते हैं। India में ये हमें मिलते हैं Gulf of Mannar, Gulf of Kutch, Palk Bay, Andaman and Nicobar island में। यद्यपि इनकी संख्या अभी भी भारत में काफी ज्यादा कम है। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में ये है vulnerable, wild life protection act of 1972 में ये है शेड्यूल 1 में और साइट्स के अपेंडिक्स 1 में पाए जाते हैं, प्लेस किया गया है इन्हें। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इस्केमिक स्ट्रोक के बारे में है। पंजाब के एक 22 वर्ष के स्टूडेंट थे जिन्हें इस्केमिक स्ट्रोक से वो सफर कर रहे थे, उनका ट्रीटमेंट चल रहा था और अभी एक महीने के बाद यूक्रेन में उन्होंने अंतिम सांस ले ली। इसी संदर्भ में इस्केमिक स्ट्रोक न्यूज में आया। ये काफी कॉमन टाइप का स्ट्रोक है जिसे ब्रेन स्केमिया भी कहा जाता है। होता क्या है कि माइंड में ब्लड क्लॉटिंग स्टार्ट हो जाती है या जो आर्टरीज हैं उनमें क्लॉटिंग होने की वजह से जो ब्लड वेसल्स हैं वो ब्रेन तक ब्लड को पहुंचा नहीं पाते, जिससे ब्रेन में ब्लड रिड्यूस होने लगता है और ब्रेन की सेल्स मरने लगती हैं। ब्रेन के टिश्यूज जब मरने लगते हैं because उन्हें ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते, तो इससे स्ट्रोक आने की संभावना बढ़ जाती है। एक और इसका कॉज स्टेनोसिस होता है, जहां पे आर्टरीज पतली हो जाती हैं, ब्लड की सप्लाई कम हो जाती है। ट्रांजिएंट इस्केमिक अटैक यानी कि टीआईए, ये छोटा स्ट्रोक होता है। जब आना शुरू हो जाए तो इसका मतलब यह है कि अब इस्केमिक स्ट्रोक्स की संभावना बनने लगी है। अगर समय से इलाज ना किया जाए तो ये सीरियस स्ट्रोक का रूप ले सकता है। कैसे पता चले कि ये प्रॉब्लम है? बोलने में दिक्कत होगी, जब कोई व्यक्ति कुछ कहेगा तो आप अच्छे से समझ नहीं पाएंगे अगर ये दिक्कत है तो। फेस पे नंबनेस, हाथ और पैर का सुन्न हो जाना, पैरालिसिस की भी प्रॉब्लम हो सकती है। दो में से किसी आ, एक आंख से देखने में दिक्कत हो सकती है। सडन काफी तेज सिर दर्द, कॉन्शियसनेस का खो जाना, डिजीनेस, वॉमिटिंग, ये सब होना और चलने में दिक्कत होना, ये सब इसके सिम्टम्स हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सिम्बा के बारे में है। ये एक सॉफ्टवेयर है जो एशियाटिक लॉयन को आइडेंटिफाई करता है। गुजरात के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने डिसाइड किया है कि वो सिम्बा सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेंगे ताकि एशियाटिक लॉयन को आइडेंटिफाई कर सके और उनका प्रॉपर मैनेजमेंट एंड कंजर्वेशन हो। ये सॉफ्टवेयर जो है वो इंटेलिजेंट मार्किंग के माध्यम से एशियाटिक लॉयन को पहचानता है। फोटो आइडेंटिफिकेशन सॉफ्टवेयर है, जो फोटो खींचे जाते हैं उससे वो एशियाटिक लॉयन के ऊपर, उसकी बॉडी के ऊपर जो मार्क है उसके बेसिस पे आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये कोई डिफरेंट वाला है, ये जो पहले हमारे पास डेटाबेस में है उससे नया है, तो वो उसको जोड़ लेंगे और उसके बेसिस पे वो उन्हें अलग-अलग नाम भी दे देते हैं।
वेटरनिटी रिकॉर्ड भी तैयार किया जा सकता है डेटाबेस में, ताकि पता चल सके कि कितने एशियाटिक लॉयन वहां पर हैं। डीप मशीन लर्निंग टेक्निक है जहां पर वो उनकी जो मूंछ होती है उसके स्पॉट्स को भी आइडेंटिफाई करके पता कर लेते हैं, फेस, नॉचेस, ईयर्स, उसके स्ट्रक्चर को फोटोग्राफ के जरिए आइडेंटिफाई करते हैं कि हाँ जो हमारे डेटाबेस में है ये इससे नया है, इसको ऐड कर लो। सॉफ्टवेयर के पास यूनिकनेस है कि वो फोटोग्राफ्स के माध्यम से सिमिलर पैटर्न को अलग कर लेता है, पता देता है कि डिफरेंट एशियाटिक लॉयन है या वही वाला है जो आपके डेटाबेस में है, तो काउंटिंग आसान हो जाएगी। इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। 2017 के प्रीलिम्स का प्रश्न है, पूछा गया था एम स्ट्राइप्स, हाल ही में न्यूज में देखा गया किस संदर्भ में। आपके पास चार ऑप्शंस थे और सही जवाब था maintenance of tiger reserves, B was the correct answer. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पेरिनी डांस के बारे में है। पेरिनी डांस परफॉर्मेंस अभी हैदराबाद में जो आर्टिस्ट थे उन्होंने किया, जिसको लेकर, जिसे देखकर लोग निश्चित तौर पर अचंभित रहे और उन्हें इसे एंजॉय किया होगा ऑब्वियसली। पेरिनी सिवाथंदवम ये एक एंशिएंट डांस फॉर्म है जो कि तेलंगाना में परफॉर्म किया जाता है। अभी हाल के समय में इसे रिवाइव किया गया है। काकातीय डायनेस्टी जो कि आंध्र प्रदेश तेलंगाना के रीजन में थी, उस दौरान ये काफी ज्यादा प्रॉस्परस हुआ। अगर मैं आपको काकातीय डायनेस्टी के बारे में बताऊं तो ये यहां पर जो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का रीजन है वहां पर हुआ करता था बारहवीं से चौदहवीं शताब्दी के बीच में। यहां की फेमस रूलर रही हैं रुद्रम देवी। मार्को पोलो ने काकातीय डायनेस्टी और रुद्रम देवी के रेन यानी कि शासनकाल के बारे में अपने अकाउंट्स में अच्छी जानकारी दी है। यहां पर लॉर्ड शिवा के ऑनर में इसे परफॉर्म किया जाता है, जिन्हें गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन के रूप में स्वीकार करते हैं। जब सोल्जर्स लड़ाई लड़ने जाते थे तो इस डांस फॉर्म को परफॉर्म किया जाता था। जो वारंगल में रामप्पा टेम्पल है, वहां का जो सैंक्टम सैंक्टोरम है यानी कि गर्भगृह है, वहां के स्कल्पचर में भी पेरिनी डांस आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ डिटेल्स देखते हैं। पेरिनी शिवा थांडवम, ये डांस फॉर्म मेल्स के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। इसे डांस ऑफ वॉरियर्स कहा जाता है। पेरिनी अपनी पीक पर, पिनिकल पे पहुंचा काकातीय रूलर्स के समय में, जो कि वारंगल में डायनेस्टी स्टैब्लिश हुई, लगभग दो सेंचुरीज तक वहां पे रही। इससे मिलती है प्रेरणा यानी कि इंस्पिरेशन, जो कि सुप्रीम डांसर लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है। एक प्रश्न देखिए काकातीय डायनेस्टी के ऊपर पूछा गया था 2017 के प्रीलिम्स में, जहां पे पूछा गया था कि कौन सा सी पोर्ट है जो कि काकातीय किंगडम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। ऑप्शंस में है काकीनाडा, मोतुपल्ली, मछलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम और नेल्लूरु। इस सवाल का जवाब मैं आपको नहीं दूंगा, क्योंकि इस सवाल का जवाब आप मुझे देंगे कमेंट बॉक्स में, बताइएगा। चलिए रिवीजन करते हैं। Stree Manoraksha project ministry of social justice and empowerment का इनिशिएटिव है, गलत। Ministry of women and child development का है। वैक्यूम बॉम्ब, ये एयर से ऑक्सीजन लेके टेम्परेचर ब्लास्ट करते हैं, दैट्स ट्रू। India का पहला dugong reserve Gujarat, gulf of Kutch में, गलत। पाक बे में।
सिम्बा सॉफ्टवेयर ये वाइल्ड फौना की कैप्टिव ब्रीडिंग के लिए है, गलत। एशियाटिक लॉयन के डेटाबेस को तैयार करने के लिए है। पेरिरी डांस केरला, गलत। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, स्पेसिफिकली तेलंगाना। तो हमारा आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं ये आपके लिए बेनिफिशियल है। सेशन की पीडीएफ ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे मिलेगी, वहां जाइए, रिवीजन करिए इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद। That's all for now, thank you very much.